Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। व्हाइट बाल को डायरेक्टली रिलेट किया जाता है एजिंग के साथ। हमें ऐसा लगता है जब किसी की एज बढ़ती है ना तो उसके बाल व्हाइट हो जाते हैं, बट ये आज की लाइफ में बिल्कुल गलत साबित हो चुका है। आजकल 20 साल, 25 साल, इनफैक्ट कोई एज ही नहीं है, लोगों के बाल इतनी जल्दी व्हाइट हो जाते हैं। और जब आप बाहर निकलो, किसी ने उस पर कमेंट मार दिया तो और ज़्यादा कॉन्शियसनेस हो जाती है। फिर आप निकल पड़ते हो मार्केट में एक बढ़िया वाला हेयर कलर ढूंढने, और जहां आपने एक बार हेयर कलर को टच कर लिया फिर there is no looking back. आपने जहां कलर को अपने बालों में लगाया, बाल आपके और ज़्यादा व्हाइट होना स्टार्ट हो जाएंगे। और कहीं भी आपको जाना है, सबसे पहला काम जो आपको करना होगा वो होगा एक हेयर कलर लगाना। इनफैक्ट कई बार तो ऐसे होता है आपने दो दिन पहले भी हेयर कलर लगाया है ना, और जहां आपको कहीं बाहर जाना होता है पॉप एक व्हाइट बाल बाहर निकल के आ जाता है, जो कि बहुत ज्यादा इरिटेटिंग और फ्रस्ट्रेटिंग होता है। बिकॉज आजकल यही लोगों को लगता है कि व्हाइट बाल जो है ना वो आपका एजिंग प्रोसेस दिखाते हैं, जो कि वैसे तो बिल्कुल गलत है। बट फिर भी अगर आप अपने बालों को नेचुरली ब्लैक करना चाहते हो ना तो नेचुरल मेथड्स आते हैं। जहां आप केमिकल वाले कलर लगा लेते हो ना उससे बहुत से नुकसान होते हैं आपको, आपका Hairfall स्टार्ट हो जाता है, आपके एक्सेस ऑफ व्हाइट बाल हो जाते हैं, आंखों को डैमेज होने लग जाता है। जितने मर्जी कलर ले लो, जितने मर्जी महंगे कलर ले लो, अमोनिया बेस ले लो या फिर उसके अलाइक कोई भी इंग्रेडिएंट हो, वो आपके बालों को तो नुकसान देगा ही देगा, आपकी आईज को भी नुकसान देगा। तो आज हम आपको कुछ नेचुरल तरीके बताने वाले हैं जिससे आप अपने बालों को नेचुरली डाई कर सकते हो, नेचुरली अपने बालों को ब्लैक कर सकते हो। ये वाला जो मेथड है इसकी लाइफ तो उतनी ही होगी जितना एक Natural hair colour चलता है, बट एक फायदा जो आपको एक्स्ट्रा देने वाला है, आपके बालों को स्ट्रेंथन अप करने का काम करेगा, बालों को नरिश करेगा, आपकी हेयर ग्रोथ बढ़ाएगा और साथ साथ व्हाइट बाल आपके बिल्कुल कवर अप कर देगा। हम सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स को यूज करने वाले हैं आज की वीडियो में, और अगर आप उनको तरीके से यूज करो ना जैसे हम आपको बताने वाले हैं, आप एक perfect natural black hair achieve कर सकते हो, वो भी घर पे कुछ ही देर में। हम आज की वीडियो में टोटल दो प्रोडक्ट्स को यूज करने वाले हैं to colour your hairs naturally. सिर्फ आपको दो इंग्रेडिएंट की जरूरत पड़नी है, एक है हीना पाउडर, दूसरा है Indigo powder. Henna powder आप ऑलरेडी जानते होंगे, सालों से उसको यूज किया जाता है ट्रेडिशनल टाइम से as a natural hair colourant. वो आपके बालों को नेचुरली कवर अप कर देता है, व्हाइट बालों को, और बालों को बहुत हेल्दी बनाता है। आपके बालों में डैंड्रफ है, नरिशमेंट की कमी है, हर चीज पे वर्क करता है। बहुत से लोग हीना को सिर्फ इसलिए लगाते हैं बिकॉज वो नरिशमेंट बहुत कमाल का देता है, इररेलेवेंट ऑफ कलर। बट अगर आपके व्हाइट बाल होते हैं वो उसको भी कलर अप करने का काम करता है। अब हम बात करते हैं सेकंड मेजर इंग्रेडिएंट की, जो होता है Indigo powder. Indigo powder होता है इंडिगो प्लांट लीव्स को जब हम एक सुखाकर क्रश के एक पाउडर बनाते हैं उसको हम बोलते हैं Indigo powder. आपको आराम से मार्केट में मिल जाता है Indigo powder, और ये नेचुरल कलर होता है, इसका एक नेचुरल डाई का काम करता है। इसके अगर हम टेक्सचर की बात करें, ये डार्क ग्रीनिश ब्लू कलर का होता है, जो अगर आप हीना के साथ इसको लगाओ आपको बहुत बढ़िया कलर मिलता है, नेचुरल ब्लैक कलर मिलता है। इसके साथ साथ कि आपके बालों को स्ट्रेंथन अप करता है, Hairfall कंट्रोल करता है और बहुत कमाल का नरिशमेंट देता है। इसका कलर काफी लॉन्ग लास्टिंग होता है, बट ये 100% नेचुरल होता है, 100% प्लांट बेस्ड होता है। तो आप बिल्कुल श्योर हो सकते हैं अगर आप एक केमिकल बेस वाले कलर में नहीं जाना चाहते, this is the one for you.
एक और डिफरेंस जो होता है मार्केट वाले कलर में और इंडिगो पाउडर में, ये आपके व्हाइट बाल को बढ़ाता नहीं है। जो मार्केट वाले कलर होते हैं उसके अंदर बहुत से केमिकल होते हैं जिससे जो आपके रूट्स पे जब लग गया ना तो आपके व्हाइट बाल बहुत स्पीड से बढ़ते हैं। बट इंडिगो पाउडर साथ वो दिक्कत नहीं आने वाली, जितने व्हाइट बाल हैं उतने ही रहेंगे। विद टाइम जो बढ़ने हैं वो तो बढ़ेंगे ही देखो, बट ये कोशिश करता है प्री मेच्योर Greying पे भी वर्क करे और जो आपके बाल व्हाइट हो चुके हैं उनको नेचुरली वापस ब्लैक करने का काम भी करता है। अब जब आप दोनों मैजिकल इंग्रेडिएंट्स जान चुके हो हीना और इंडिगो के बारे में, सीधा आगे बढ़ते हैं प्रोसेस की तरफ कि कैसे आप नेचुरली अपने बालों को ब्लैक कर सकते हो इन दोनों प्रोडक्ट से। आपको इन दोनों को मिक्स नहीं करना because आपको डिजायर्ड रिजल्ट्स नहीं मिलने वाला। बहुत से लोग यही गलती करते हैं। आपको पहले हीना लगानी पड़ेगी फिर इंडिगो लगानी पड़ेगी। ये एक टू स्टेप प्रोसेस है। हीना जब आप रेडी करोगे, सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ आप कैसे हीना का पेस्ट रेडी करो जिससे आपको बेस्ट रिजल्ट्स मिले। आपने सबसे पहले हीना का पेस्ट लेना है, एक बढ़िया वाला पाउडर लेकर आओ हीना से मार्केट से, जो भी आपका फेवरेट ब्रांड हो आप वो लेकर आ सकते हो। आपने एक बोल लेना है, उसमें आपने ही, हीना का पाउडर डालना है अपने बालों के लेंथ के अकॉर्डिंग, 100 ग्राम्स 200 ग्राम आप अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग देख सकते हो, जो भी आपकी डिजायर्ड क्वांटिटी हो। आपने जब हीना पाउडर डाल दिया उसमें आपने एक लेमन का जूस डाल देना है। लेमन जूस डालने का रीजन ये लेमन का एसिडिक नेचर होता है जो नेचुरल डाई निकालता है आपके हीना पाउडर से, जिससे कलर और ज्यादा सुंदर आता है, टुवर्ड्स बरगंडी चला जाता है जो कि रेडिश से हटके होता है और बहुत सुंदर लगता है आपके बालों में। इसके अलावा लेमन जो है वो डैंड्रफ पे भी डायरेक्टली वर्क करता है और जितनी भी मेजर आपकी स्कैल्प की प्रॉब्लम है उसको दूर करने का काम करता है। अब आपने करना क्या, हीना पाउडर आपने एक बोल में रख लिया, लेमन आपने उसमें डाल दिया, अब आपने स्लोली उसमें वाटर डालना है जब तक आपको एक थिक पुडिंग लाइक पेस्ट नहीं मिल जाए। एक आपका थिक सा पेस्ट रेडी हो जाएगा। आपने बढ़िया ढंग से इसको मिक्स कर लेना और ओवरनाइट इसको छोड़ देना है कवर कर कर। रात भर जब आप इसको छोड़ दोगे, नेक्स्ट मॉर्निंग आप उठोगे, आपका एक बढ़िया वाला पेस्ट रेडी हो चुका होगा। अगेन एक बार आप बढ़िया ढंग से इसको मिक्स कर लो। आपने रूट से लेकर लेंथ तक इस पेस्ट को लगा लेना अपने बालों में। जहां जहां व्हाइट बाल ज्यादा है ना आप वहां इसको एक्स्ट्रा टाइम दे सकते हो, बढ़िया ढंग से लगा सकते हो। आपने मिनिमम टू आवर्स के लिए इसको लीव ऑन करना है। अप टू आप इसको ओवरनाइट भी छोड़ सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। बट जैसे विंटर्स का टाइम है तो दो घंटे मिनिमम आपका होना चाहिए। फिर आप इसको रिंस कर सकते हो सिर्फ और सिर्फ वाटर से। आपने कोई शैम्पू नहीं करना, इसके ऊपर कोई कंडीशनर नहीं लगाना। आपने वाटर से इसको रिंस किया और जब नेक्स्ट मॉर्निंग होगा हमारा शुरू होगा स्टेप नंबर टू। आपको इंस्टेंटली ऐसा महसूस होगा मेरे बाल बहुत अच्छे ढंग से कंडीशन हो गए हैं और मेरे बालों का कलर बहुत ही सुंदर ऑलरेडी अचीव हो चुका है। अब जब आप हीना पेस्ट लगा चुके हो, आगे बढ़ते हैं अपने स्टेप नंबर टू की तरफ। स्टेप नंबर टू है जो नेक्स्ट डे आपका होगा, वहां पे आपने अप्लाई करना है इंडिगो पाउडर। आपने सेम तरीके से इंडिगो पेस्ट रेडी करना है, एक बोल में इंडिगो पाउडर डालना है अपने लेंथ के अकॉर्डिंग, उसमें स्लोली पानी ऐड करना है जब तक आपको एक थिक सा पेस्ट ना मिल जाए। अगेन आपने ज्यादा क्वांटिटी नहीं पकानी वरना आप वेस्ट करोगे। आपने अपने बालों के लेंथ के अकॉर्डिंग रेडी करनी है। ये वाला पेस्ट आपने सेम ढंग से अप्लाई करना है जैसे आपने हीना पाउडर अप्लाई किया। रूट से लेके लेंथ तक अप्लाई कर लो। इसको हम ज्यादा देर तक लीव ऑन नहीं करते क्योंकि इंडिगो पाउडर ऑक्सीडाइज हो जाता है अगर हम ज्यादा देर के लिए लीव ऑन करें। आप पंद्रह से बीस मिनट जैसे आपका पेस्ट रेडी हो जाएगा इसको सीधा आप अपना अप्लाई करो। पैंतालीस मिनट से टू आवर्स तक आप इसको लीव ऑन कर सकते हो। जितना सुंदर आपको कलर चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इसको लीव ऑन कर लो। जैसा आपका टाइम ड्यूरेशन पूरा जाए आप इसको वाटर से प्रॉपरली रिंस कर लो। अगेन आपने शैम्पू या कंडीशनर नहीं यूज करना।
आपको इंस्टेंटली महसूस होगा बालों में नेचुरल सा कलर आना स्टार्ट हो गया। बट अगर नहीं भी आए नेचुरल कलर, बिल्कुल भी टेंशन ना लो। जो ये नेचुरल कलरेंट होते हैं ना, एक से दो दिन का टाइम लेते हैं नेचुरल कलर डेवलप होने में। अब जब नेक्स्ट डे है तब आप शैम्पू कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। टोटल प्रोसीजर हमारा कुछ ऐसे हो गया। आपने रात को हीना को घोल के रखना है, नेक्स्ट मॉर्निंग उसको अप्लाई करना है, कोई शैम्पू से वॉश नहीं करना। जब नेक्स्ट डे उठोगे, उसका अगला दिन होगा, तब आपने Indigo Powder अप्लाई करना है और उसके नेक्स्ट डे आपने शैम्पू करना है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस जरूर है, बट वही बात है ना, अगर अपने बालों से प्यार है और चाहते हो कि वाइट बाल ज़्यादा ना बढ़े तो थोड़ा सा तो मेहनत आपको करनी ही पड़ेगी। आप अपने नॉर्मल कामों में एंगेज हो जाओ, बट ये टू स्टेप प्रोसेस अगर आप फॉलो करते हो ना, ये बेसिकली हेयर मास्क का काम भी करेगा। आपके बालों को कमाल की नरिशमेंट तो देगा ही देगा, व्हाइट बाल प्रॉपर्ली कवर कर देगा। इस मेथड को आप आराम से महीने में दो बार भी फॉलो कर सकते हो, कोई नुकसान नहीं है। जैसे कि मैंने बताया एक नेचुरल कलरेंट है तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं, मेरी आंखों को नुकसान होगा, बालों को नुकसान होगा, कोई नुकसान नहीं होने वाला। इसको कोई भी यूज कर सकता है, इररेलेवेंट ऑफ एज, और अपने व्हाइट बालों को आप नेचुरली ब्लैक कलर कर सकते हो। अब जब आप सारा प्रोसीजर जान चुके हो, कुछ बेसिक क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हैं ताकि आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना रहे। सबसे पहला क्वेश्चन, क्या Indigo Powder और हीना पाउडर बिल्कुल सेफ है हमारे बालों के लिए? जी हाँ, बिल्कुल सेफ है, बट अगर आपके प्रोडक्ट्स जेन्युइन है, ऑर्गेनिक है। अगर वो ऑर्गेनिक नहीं और प्योर नहीं है तो वो हो सकता है आपको नुकसान दे, बट फिर भी हम रिकमेंड करेंगे एक पैच टेस्ट जरूर करो। आप अपने हाथ पे टेस्ट कर सकते हो, फिर ही उसके बाद अपने स्कैल्प पे लगाओ। क्या मेन विमेन दोनों यूज कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। सर जेंडर से कोई लेना देना नहीं है, इसको कोई भी अप्लाई कर सकता है। केमिकली ट्रीटेड बालों पे लगाए जा सकते हैं। मैंने रिबॉन्डिंग करा रखी है, स्मूथनिंग करा सकती है, क्या मैं इसको अप्लाई कर सकता हूं? आप इसको बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं फाइव टू सिक्स वीक्स बाद। केमिकली ट्रीटेड बालों से इसका कोई लेना देना नहीं है, नेचुरल कलरेंट है तो इसको कोई भी यूज कर सकता है, irrelevant of any chemical treatment. Indigo powder की लास्टिंग कितनी होती है? ये अप टू फोर वीक्स चलता है, बट आपके शैम्पू पे भी डिपेंड करता है। अगर आप ज्यादा शैम्पू करोगे तो जल्दी निकल जाएगा, पर मैक्सिमम टाइम होता है फोर वीक्स। क्या हम ओनली Indigo Powder यूज नहीं कर सकते बालों को कलर करने के लिए? हीना की क्या जरूरत है? आप नहीं यूज कर सकते सिर्फ Indigo Powder के, आपको हीना साथ में लेनी ही पड़ेगी। पहले आपको हीना अप्लाई करनी पड़ेगी, फिर इंडिगो अप्लाई करना, तभी एक नेचुरल कलर आएगा। बिकॉज जो इंडिगो का टेक्सचर होता है ना, वो टुवर्ड्स ब्लूइश होता है और वो टिंट आपको बिल्कुल भी नहीं पसंद आएगा, तो पहले हीना अप्लाई करनी पड़ेगी, फिर इंडिगो अप्लाई करना पड़ेगा। बढ़िया वाला Indigo Powder और हीना पाउडर मिलेगा कहां से? आप डायरेक्टली हमसे ऑर्डर कर सकते हो, हम ऑल इंडिया डिलीवरी करते हैं। डिलीवरी की डिटेल्स मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हो और बेस्ट प्रोडक्ट्स अपने डोर स्टेप पे ऑर्डर कर सकते हो। डिलीवरी का कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं देना, बस आपने पांच सौ रुपए का ऑर्डर बनाना और आपके घर पे डिलीवर हो जाएगा विदाउट एनी एक्स्ट्रा चार्ज। तो व्हाइट बालों को, Premature Greying को और हेयर प्रॉब्लम्स को बोलो टाटा बाय बाय। ये वीडियो आप अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं जो बहुत परेशान है व्हाइट बालों से और मार्केट में भटक रहे हैं एक बढ़िया वाला हेयर कलर के लिए जो बालों को डैमेज ना करे। उनको बोलो ऐसा कोई हेयर कलर आता ही नहीं है जो बालों को डैमेज ना करे। हर hair colour irrelevant of brand वो डैमेज करता ही है। जो ये हमने बताया ये बिल्कुल नेचुरल कलरेंट है और ये आपको बिल्कुल भी डैमेज नहीं करेगा। वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। कोई भी जगह पे बैठे हो इंडिया में, डिलीवरी करना हमारा काम है। बिना सोचे जाओ डिस्क्रिप्शन में और अभी के अभी ये प्रोडक्ट्स अपने लिए मंगवाओ। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.